Hello everyone, welcome to next vlog. मैं हूं Jojo Wheelie और आप लोगों के लिए लेकर आए एक और नया वीडियो। आज वाले वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि Citroen C3 Aircross जो है वो चलती कैसी है, क्या सारी की सारी स्पेशलिटी है जिसकी वजह से ये गाड़ी और ज़्यादा वर्सेटाइल है। सो सेवन सीटर वाला जो वेरिएंट है हमने उसका वॉक अराउंड करा था, तो हमने सोचा कि एक नया कलर और नया वेरिएंट आपके सामने लेकर आए। तो आज हम फाइव सीटर वाला वेरिएंट चलाने वाले हैं और उसी के साथ के अंदर कलर है दूसरा। सो बेसिकली इस गाड़ी में तीन कलर आता है, कौन से आते हैं स्पेशल वो सारी चीज़ें हम अभी वीडियो में बताएंगे आपको। मगर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि अगला वीडियो हम कौन सा बनाएं। सेम टाइम पे अगर आपको सिट्रॉइन की किसी भी कार का एक्सपीरियंस लेना हो तो Tonk Rd पर प्रताप सिट्रॉइन का आउटलेट है, जाओ एक्सपीरियंस लो। डिस्क्रिप्शन में एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर मैं डाल दूंगा। तो ये वीडियो को शुरू करते हैं। सो, दोस्तों पेश करते हैं Citroen C3 Aircross और ये हमारे पास में जो है फाइव सीटर वेरिएंट है, ये वाला जो है सेवन सीटर वेरिएंट है। अब सबसे पहले कलर्स की बात कर लेते हैं। सो बेसिक अगर आप बात करो तो इस गाड़ी में कुल मिला के तीन कलर आ रहे हैं, वाइट, ग्रे और ये ब्लूइश टोन का शेड। अब उसके बाद में आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, जैसे डुअल टोन हो गया, सिंगल टोन हो गया और बाकी सारी चीज़ें। और भी कुछ जानना हो तो आप आउटलेट आ जाना, वहाँ जाके आपको बता देंगे। कोशिश करेंगे कि हम आपको डुअल टोन जो है वो थोड़ा थोड़ा समझा पाएँ। तो लास्ट वाला जो आपने वीडियो देखा जिसके अंदर हमने बात करा था वॉक अराउंड की, वहाँ पर जो हमारी गाड़ी थी वो वाइट कलर की थी और उसके ऊपर ग्रे कलर की डुअल टोन थी। ये जो हमारे पास सामने गाड़ी खड़ी है ये ब्लू कलर है और इसके साथ में वाइट कलर का आपको डुअल टोन दिखेगा। तो रूफ भी वाइट और ओ आर वी एम भी वाइट। सो ये वाली जो गाड़ी है, अब मैं क्या करता हूँ सबसे पहले, क्योंकि ये फाइव सीटर है तो एक तो मैं आपको ना बूट स्पेस दिखा देता हूँ। तो हम करते हैं सबसे पहले अनलॉक। कुछ इस प्रकार की आपको चाबी मिलती है, सिट्रॉइन का लोगो, लॉक अनलॉक करने के बाद सन तो यहाँ से करी हमने गाड़ी अनलॉक। जैसे पीछे आप खोलते हो वैसा ही आपके पास में बहुत सारा स्पेस मिलता है पीछे ट्रंक के अंदर। सो मतलब लिटरली बहुत सारा स्पेस है। पर कंपनी ने करा क्या है, जो लोग सेवन सीटर लेंगे उसमें ये वाला स्पेस कम हो जाता है, तो आप दोनों वेरिएंट ले सकते हो। अगर मैं लेता तो मैं सेवन सीटर लेता, क्योंकि सेवन को मैं फाइव कर सकता हूँ, मगर जिसमें घर में ही तीन लोग हैं उनको सेवन सीटर लेने का क्या ही मतलब। तो ऊपर की तरफ ट्रे है, अब क्योंकि पीछे की तरफ स्पेस बहुत सारा है तो ये जो ट्रे है ना ये दो पीसेस में है। ये वाला आपका वैसे के वैसे रहेगा और ये वाली जो जगह है ये आपकी यहाँ से कुछ इस प्रकार से मुड़ जाएगी। अब पीछे की तरफ जो कुछ लुक है वो कुछ इस प्रकार का आ रहा है। तो हमने दिखा दिया आपको अच्छी खासी ट्रंक। देखा जाए ना ये ट्रंक में इतना सारा स्पेस है, कितना सारा स्पेस है कि अगर मैं चाहूँ तो मैं इस ट्रंक के अंदर ना आराम से, मतलब आप समझ पा रहे हो ना कि कितना सारा स्पेस है, भावनाओं को समझो तो बहुत सारा ट्रंक के अंदर मुझको स्पेस मिल जाता है। और अब चलते हैं अंदर और दिखाते हैं कि अंदर की जो स्क्रीन है उनमें फंक्शंस क्या क्या हैं और बाकी जितनी भी चीज़ें उनके बारे में बात करते हैं। सो भाई लोगों, अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और सारी की सारी जो भी ड्राइव करने की बातें हैं वो सारी की सारी एक्सपीरियंस के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले चाबी लगा लेते हैं, तो यहाँ से लगाई हमने चाबी। ओहो, ब्लोवर की स्पीड कर देते हैं कम, चेक चेक, मतलब रखना पड़ेगा क्योंकि भाई साहब ये गोप्रो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं। अब सबसे पहले स्टीयरिंग सीधा कर लेते हैं। रुको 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 रुको, नहीं नहीं नहीं, आई होप कॉपीराइट ना आए। सो 10 इंच की ये वाली स्क्रीन मिल जाती है, इसमें बहुत सारे हमको फंक्शंस मिलते हैं। यहाँ हमारे पास एक और स्क्रीन मिलती है, इसमें भी बहुत सारे फंक्शन मिलते हैं। उन्हीं सारे फंक्शंस के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले कर लेते हैं neutral check. So neutral check करके गाड़ी स्टार्ट करते हैं। सो देखो मैं एक चीज़ बताता हूँ, अभी अगर मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है to start vehicle play press clutch completely. So आपको क्लच दबाना पड़ेगा तभी आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी। अब हम क्या करते हैं गाइस, पूरा का पूरा हमने क्लच दबाया, हाँ हाँ आराम से गाड़ी आपकी स्टार्ट हो गई। पेट्रोल इंजन वैसे भी रिफाइंड होता है, सिट्रॉइन के इंजन बहुत ज़्यादा रिफाइंड है। तो एसी हो चुका है ऑन, और उसी के साथ में जो रियर डिफॉगर है उसके लिए आपके पास यहाँ एक बटन है। रियर डिफॉगर की अभी हमें कोई ज़रूरत ही नहीं है। अब सबसे पहले ओ आर वी एम और I R V M adjust कर लेते हैं। सो यहाँ से आपका मैनुअल I R V M आपने एडजस्ट करा, आपके पास में मैनुअल ऑप्शन है आपके पास में ऊपर की तरफ, मतलब देखा जाए तो जब शीशे पर रिफ्लेक्शन पड़े तो आप इसको ऐसे करके चेंज भी कर सकते हो। उसी के साथ में इलेक्ट्रिकल आपके पास में ओ आर वी एम आ जाते हैं। ये हमारी जॉयस्टिक आ गई और हमने यहाँ से कर लिया सेट हमारे ओ आर वी एम। तो यहाँ से इसको लेफ्ट करा और लेफ्ट वाला जो ओ आर वी एम है उसको भी हमने यहाँ से एडजस्ट कर लिया। चेक चेक चेक। इसी के साथ में अगर पीछे बच्चे बैठे हैं तो इस बटन को आप दबा देंगे, पीछे बच्चे नहीं बैठे हैं तो इसको ऐसे रहने दो। साथ ही के अंदर यहाँ पे ऑटो स्टार्ट एंड स्टॉप का जो बटन है ये हो गया हमारा ऑटो स्टार्ट एंड स्टॉप बंद। तो अब हम जब भी रेड लाइट या अभी भी हम खड़े हैं तो हमारी गाड़ी एकदम से बंद नहीं होगी, just to save the fuel. अगर आप इसको कंसिस्टेंसी से काम में लेते हैं तो आप 100% थोड़ा बहुत फ्यूल एफिशिएंसी इंक्रीज करते करते सीट हम कर लेते हैं थोड़ा पीछे, क्योंकि हमको ये जो स्क्रीन है इसके कुछ फंक्शंस आपको दिखाने हैं। सो सबसे पहले एक काम करते हैं, इसी स्क्रीन से शुरू कर देते हैं ताकि आप लोगों को सारी इंफॉर्मेशन मिले। तो देखो गाइज, ये हमारी आ गई स्क्रीन, आई होप आराम से देख सकते हो आप। अब ये जो स्क्रीन है इसके अंदर सबसे पहले इधर की तरफ हमारे पास आ गया फ्यूल का ऑप्शन। सो गाड़ी के अंदर 45 लीटर फ्यूल की टोटल कैपेसिटी भर सकते हो आप। इधर की तरफ हमारे पास आ गया गाड़ी में हीट वगैरह। ये 7 इंच की पूरी की पूरी हमको कलर डिस्प्ले मिल रहा होता है। रेजोल्यूशन कैसा है वो तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। उसी के साथ के अंदर यहाँ पर हमारे पास में आ गई फ्यूल रेंज, ये हमारा मीटर आ गया जिसमें ज़ीरो किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड लिखी है, मात्र 47 किलोमीटर ये गाड़ी चली है। और इस तरफ हमारे पास आ गया आरपीएम मीटर। अब यहाँ से जब आप इसको टॉगल करते हो तो देखो इसमें कुल मिला के कितनी कितनी चीज़ें आ रही है। सबसे पहले हम आए ऊपर की तरफ, ये आ गई हमारी जो ट्रिप ए और बी। यहाँ पर हमारे पास बटन है, ओके को आप लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगी। सो ए और बी हमने चेक कर ली। उसी के साथ में इस गाड़ी के अंदर आपके पास टीपीएमएस जो टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम है वो भी आपको मिल रहा होता है, जिसको आप चेक कर सकते हो। अगर इसमें कुछ भी एरर होगी तो आपको ये दिखा देगा कि आपकी गाड़ी में टायर में हवा कम है। उसी के साथ में ये हो गया हमारा आरपीएम प्लस स्पीडोमीटर। सो अगर मैं देखो यहाँ से मैं एक्सेलरेट करूँगा वैसे ही आरपीएम मीटर हमारा चेंज हो गया, देखो सो आरपीएम मीटर हमारा चेंज हो रहा है। इसी के साथ के अंदर यहाँ पर हमारा आ गया इको। सो जैसे अगर हम तमीज़ से गाड़ी चलाएंगे तो इको मोड हमको शो करेगा कि हम तरीके से चला रहे हैं या नहीं चला रहे। वैसे हम तो बदतमीज़ों की तरह चला रहे होते हैं, पर गाड़ी तरीके से चलानी चाहिए, उससे माइलेज अच्छा आता है। और उसी के साथ के अंदर नीचे की तरफ हमारे पास जो नॉर्मल जिसे कहते हैं ना फोकस्ड स्पीडोमीटर, वैसा कुछ आ जाता है। अब यहाँ पर जो बटन है उनके बारे में बात कर लेते हैं। सो सोर्स का हमारे पास बटन आ गया, इसके साथ में हमारे पास वॉइस कमांड के लिए बटन आ गया। यहाँ से कॉल उठाना और काट सकते हैं, साथ में वॉल्यूम कम और ज़्यादा कर सकते हैं। जब इस तरफ देखते हैं तो हमारे पास मेन्यू के बेसिक बटन है, जिसके बारे में हम वहाँ से जो टॉगल कर रहे हो तो यहाँ से कर रहे होते हैं। अब जैसे आप मेन्यू दबाते हो वैसे इस स्क्रीन में हमारे पास आ गया व्हीकल सेटिंग। अब व्हीकल सेटिंग पे जैसे आप ओके करते हो वैसे आ गया कि ओवर स्पीड अलर्ट चाहिए या नहीं चाहिए, और रिमोट से अनलॉक होना चाहिए नहीं होना चाहिए। मैं आ जाता हूँ बैक, नीचे की तरफ आए यूज़र सेटिंग में। यूज़र सेटिंग में पहली चीज़ आ गई हमारी ब्राइटनेस। और ब्राइटनेस को आप कम ज़्यादा कर सकते हो, हमने लेवल 4 पे रख रखी है। उसके नीचे की तरफ आ गया थीम सिलेक्शन, खाकी और ब्लैक। ब्लैक करोगे तो देखो काली हो गई, और वापस खाकी करोगे तो खाकी कलर हो गया। मुझे खाकी कलर थोड़ा सा ज़्यादा पसंद है, आप कमेंट करके मुझे बताना आपको कौन सा पसंद आया। मैं बैक आ गया, नीचे की तरफ आए unit selection, odometer unit kilometre per hour में ही मुझको चाहिए। नीचे की तरफ आ गया टेम्परेचर यूनिट, तो मुझे डिग्री सेल्सियस में चाहिए, फ़ारेनहाइट में अपने देश में नहीं काम में लेते। उसी के नीचे की तरफ लैंग्वेज में जो है, और बहुत सारी लैंग्वेजेस आ रही है, मुझे सिर्फ अंग्रेजी चाहिए, बाकी और दूसरी लैंग्वेज मुझे समझ में नहीं आती। उसी के नीचे की तरफ इको मीटर जो है उसको ऑन भी कर सकते हो और ऑफ भी कर सकते हो, जो हमारे को यहाँ मीटर दिख रहा था ना वो वाली चीज़। और उसी के साथ में अगर मैं अलर्ट चेक करता हूँ तो गाड़ी के अंदर कोई अलर्ट नहीं है। नीचे की तरफ मेंटेनेंस में गया तो इसने बताया कि 1953 किलोमीटर बाद सर्विस करानी है, इसको आप चेंज भी कर सकते हो। और अभी क्या फर्स्ट सर्विस है ना, इसी हिसाब से उसको सेट कर रखा है। अब यहाँ से मैं पीछे आया और ये वाली स्क्रीन मेरी कवर हो गई। इस तरफ जब आप आओगे तो यहाँ से ब्लोअर की स्पीड कर दी हमने और मध्यम, क्योंकि आप समझ रहे हो ना आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है। अब यहाँ पर जब आप देखते हो बहुत अच्छा रेजोल्यूशन में आपको स्क्रीन मिलती है। सीट हम आगे की तरफ कर लेते हैं।
12 वोल्ट का socket, USB port, hazard light का स्विच, कम और ज़्यादा फ्लो, ठंडा या गर्म, कहाँ पर आपको हवा चाहिए उसको आप एडजस्ट कर लो, और सर्कुलेशन ऑफ एयर यहाँ से आपने एडजस्ट कर लिया। अब सामने वाली स्क्रीन में देखते हो तो यहाँ से आप ऑडियो कम या ज़्यादा कर सकते हो, ऑडियो ऑफ करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो। मीडिया अगर आप यूएसबी वगैरह कुछ लगाओगे तो उस केस के अंदर आप यहाँ से काम में ले सकते हो। और रेडियो, फ़ोन, ब्लूटूथ अगर आप कनेक्ट करोगे तो यहाँ से आप अपना फ़ोन कनेक्ट कर पाओगे। उसी के साथ में एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले हमारे पास यहाँ पर आ गए। डिवाइस लिस्ट में जाकर हम कोई भी नया फ़ोन हमारे डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं। कमेंट करके मुझे बताना अगर आपको चाहिए तो हम क्या करेंगे। हमने तो बंद ही कर रखा था एसी, हमने वापस चालू कर लिया। आप बोलोगे तो हम म्यूज़िक के ऊपर अलग से एक वीडियो बना देंगे जो कि आप हमारे इंस्टाग्राम वगैरह पे जाके देख सकते हो। नीचे की तरफ हमारी social media हैंडल है, प्लीज़ जाओ वहाँ भी फॉलो करो और यहाँ पर भी सब्सक्राइब करो यार। अगर मेरे अच्छे सब्सक्राइबर होते ना तो अभी तक वीडियो डल चुका होता। अब जाके मुझे शोरूम वालों ने गाड़ी दी है तब जाके मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आ पाया हूँ। पर एनीवेज लेकर तो आया ना। तो इसके बाद में जब आप इधर की तरफ चलते हो तो कुछ भी नहीं आता। ऊपर की तरफ यहाँ सेटिंग आ गई, सेटिंग पे क्लिक करोगे तो सेटिंग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर हमारी जनरल सेटिंग आ गई। अब जो यहाँ से हम देख रहे थे वो चीज़ें यहाँ पर मिल जाएगी। फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो। वाईफाई इसीलिए, वाईफाई और कोई काम का नहीं है, वाईफाई इसीलिए है ताकि आप डिवाइसेस कनेक्ट करके गाड़ी को रीसेट वगैरह करना होता है ना, कई सारे सॉफ्टवेयर अपडेट, उन सारे कामों के लिए। डिस्प्ले में जाके और आप डेट और टाइम क्या करना है इसमें डिस्प्ले, वो सारी चीज़ें, ब्राइटनेस कम या ज़्यादा करनी है आप यहाँ से भी कर सकते हो। इसी के साथ के अंदर फ़ोन कनेक्ट करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो। ऑडियो में क्या-क्या चाहिए, कहाँ पर आपको ऑडियो चाहिए, इक्वलाइज़र में जाके आपको कैसी आवाज़ चाहिए, जैसे मुझे बेस बहुत पसंद है, उसके अलावा मिड मेरे को सेंटर में चाहिए होता है, ट्रिबल थोड़ी कम चाहिए होती है। यहाँ पर आपके पास इक्वलाइज़र के ऑप्शन मिलते हैं, आप वो भी सेट कर सकते हो। वॉल्यूम में जाके किस चीज़ के लिए वॉल्यूम कम या ज़्यादा करनी है, कि रिंगटोन के लिए कम होनी चाहिए ज़्यादा होनी चाहिए, वो भी सेट कर सकते हो। एस वी डी सी का मतलब होता है जैसे आपकी गाड़ी की स्पीड बढ़ती है वैसे ही आपके गानों की स्पीड थोड़ी सी वॉल्यूम बढ़ जाती है, वो मुझे नहीं पसंद है तो मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। बैक आ जाता हूँ और नीचे की तरफ क्लॉक, आप टाइम वगैरह कैसे सेट करना है, मैं जीपीएस के साथ सिंक करता हूँ, वो मुझे पसंद है। टाइम जोन कौन सा लेना है ये भी आप सेट कर सकते हो। पीछे की तरफ हम गए और व्हीकल में जैसे आए वो आपको बता देगा अलर्ट कौन से। साथ ही के अंदर इस गाड़ी के अंदर 35 से ज़्यादा आप फीचर्स काम में ले सकते हो। इसकी जो एंड्रॉयड ऐप है, मतलब मोबाइल ऐप है, बेसिकली मोबाइल बोलेंगे, मोबाइल ऐप है, उसके थ्रू आप बहुत सारे फंक्शंस काम में ले सकते हो। ये तो रही यहाँ की बातें। अब सबसे पहले हम सीट बेल्ट लगाते हैं और उसके बाद में इस गाड़ी को चलाते हैं। सो गाइस, क्योंकि हमारे वीडियो थोड़े और ज़्यादा डिटेल में होते हैं तो कुछ चीज़ें और बात कर लेते हैं। सबसे पहले इधर की तरफ आपकी गाड़ी की जो रेंज है कि कितने फ्यूल में अभी आपकी गाड़ी और चलेगी वो दिखा रहा है। इधर की तरफ आउटसाइड टेम्परेचर दिखा रहा है। अब वाइपर जो है, वाइपर का थ्रो दिखा देते हैं आपको। सो यहाँ से आप वाइपर काम में लोगे तो जैसे इसको प्रेस करा वैसे आप सामने देखो अच्छा पूरा का पूरा जो ग्लास है वो प्रॉपरली क्लीन हो रहा है और उसी के साथ में पीछे वाला जो वाइपर है ये देखो चल रहा है और ये पीछे वाला फ्लूइड हमने करा चालू, तो पीछे की तरफ जो वाइपर है वो भी आपका प्रॉपरली काम कर रहा होता है। आज हमारे साथ हमारे दोस्त आए हुए हैं, सो वेलकम। सो भैया अभी हमारी पूरी हेल्प करेंगे, सिट्रॉइन की तरफ से भैया है और पहले वाले व्लॉग में भी भैया हमारे आए हुए हैं। सो अब हम गाड़ी को चलाने वाले हैं और एक्सपीरियंस करने वाले हैं कि ये गाड़ी कैसे चलती है। अब गाइस गाड़ी को सबसे पहले पीछे लेते हैं। ये हमने गियर के नीचे की तरफ जो नॉब है उसको पकड़ा, आगे करा। गाड़ी में 6 स्पीड गियर प्लस 1 आपको मिल रहा होता है। अब रिवर्स का जो कैमरा है इसकी क्वालिटी भी डिसेंट क्वालिटी है। अब हम धीरे धीरे गाड़ी पीछे लेते हैं, मगर हमने एक चीज़ भूल गए, वो था हैंड ब्रेक। सो यहाँ से हैंड ब्रेक करा हमने नीचे। अब हम धीरे धीरे हमारी गाड़ी पीछे ले रहे हैं। सो देखो सबसे पहली चीज़ ना, गाड़ी की साइज़ बहुत अच्छी है, मगर आप ये मानकर चलो कि जैसी हमको एक गाड़ी मिलनी चाहिए ना, बिल्कुल एग्जैक्ट वैसी की वैसी इसकी साइज़ है। ये राइवल तो बहुत सारी ब्रांड्स का है, जितने भी प्रोडक्ट है उनके लिए, मगर अच्छी बात ये है कि जिन लोगों को भारत देश में, जिन लोगों की हम बात करें, जिनको एक ऐसी कार चाहिए जिसमें ओवर फीचर ना हो, मगर पहला सारे लोग आराम से बैठ जाएं, पहली बात। और सेकंड थॉट जो है वो ये है कि भाई साहब 7 लोगों के बैठने के अलावा बेसिक एम्यूनिटी मुझको मिलनी चाहिए। तो मैंने इस गाड़ी को अभी तक जो एक्सपीरियंस करा ना वॉक अराउंड और बाकी चीज़ों में, मुझे यही लगा कि ये सिर्फ उन लोगों के लिए स्पेसिफिकली डिज़ाइंड है। मतलब आप ये सोचो कि आपको इस गाड़ी के अंदर वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो मिल रहा है, जो कि एक बहुत बड़ी चीज़ है। वन टच आप जिसे डाउन कहते हैं, अब तो नहीं है, वन टच डाउन आपको इस गाड़ी के अंदर जो पावर विंडो स्विचेज हैं वो मिल रहे होते हैं। तो ये जो चीज़ है ये एक बहुत बड़ी है। और सोचो ना यार, 7 लोग गाड़ी में बैठकर बारिश में बिना भीगे कहीं फंक्शंस में अटेंड करने के लिए जा रहे हैं, इससे बड़ा बात क्या हो सकती है। हालांकि नई गाड़ी है, सो मैं बहुत ही ज़्यादा ध्यान से चला रहा हूँ। स्टेयरिंग की बात करूँ तो गाइस स्टेयरिंग बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, इलेक्ट्रिकल स्टेयरिंग होगा, हालांकि कहीं पर ब्रोशर में नहीं लिखा, पर जितना ये स्मूथ है उस हिसाब से तो ये लगता है कि इलेक्ट्रिकल स्टेयरिंग है। So no doubt butter smooth, बिल्कुल आराम से घूम रहा होता है। सेम टाइम ग्रिपी है, यहाँ से भी ये लुक भी बहुत अच्छा और जैसे कहते हैं ना ग्रिपी स्टेयरिंग, वैसा मुझको मिल रहा होता है। सो गाइज c3 Aircross बहुत देर से हम चला रहे हैं और कुछ और पॉइंट्स ऐसे हैं जो पॉजिटिव और नेगेटिव हमको महसूस हुए। फॉर एग्जांपल मैं पॉजिटिव से शुरू करता हूँ। सबसे पहले ड्राइव कंफर्ट जो है बहुत अच्छा है, स्टेयरिंग बहुत ही ज़्यादा जैसे कहते हैं ना कमांडिंग, आप जब भी स्टेयरिंग काम में ले रहे हो तो आपको बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा कि कहीं पर भी आप थक रहे हो, पहली चीज़। दूसरी चीज़, मुझे गियर नॉब अच्छा लगा, हालांकि हो सकता है कईयों को ना लगे। सो गियर नॉब में मुझे अच्छा क्या लगा कि जब आप यहाँ देखोगे ना तो गियर नॉब की साइज़ बहुत बड़ी, मतलब एक कहते हैं ना ग्रिपी। आप ये देखो कि जब आप यहाँ देखोगे तो आप एक चीज़ नोटिस करोगे कि यहाँ आपका हाथ रखने का बहुत अच्छा प्लेसमेंट है और गियर नॉब, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। यहाँ पर आपके पास हाथ रखने की बहुत सारी जगह है। और उसके अलावा इंजन भाई साहब थ्री सिलेंडर इंजन से मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि वो इतना पावरफुल हो सकता है, मगर रिस्पॉन्सिव है, बहुत रिस्पॉन्सिव है। आप किसी भी गियर में, जैसे सेकंड गियर थर्ड गियर में आप जब एक्सेलरेट करते हो तो क्योंकि टॉर्क ही है 190 एनएम जो टॉर्क है वो आपको इंस्टेंट दे रहा होता है चलने के अंदर, तो आपको ना ड्राइव करने में बहुत मज़ा आ रहा है। ऐसा नहीं लग रहा कहीं पर भी कि आप कहीं पर परेशान हो रहे हो। दूसरा एक ना एक बहुत बेसिक सी चीज़ है जो मैंने रियलाइज़ करी कि आपको गाड़ी घर के लिए सेवन सीटर ज़रूरत पड़ती है कि यार मुझे सेवन सीटर लेनी पड़ेगी, पर एक्चुअली आप उसमें अकेले या दो लोग ही चल रहे होते हो। जैसे अभी हम सिर्फ दो ही लोग इस गाड़ी के अंदर चल रहे हैं, उस केस के अंदर इस कार को चलाना शहर में बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल, आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होते इस कार को चलाने में। ऐसा नहीं लगता कि कहीं पर भी बहुत बड़ी लंबी कार आपको लेकर चलनी पड़ रही है, वैसे वाली फीलिंग। हॉर्न, मैं वीडियो के एंड में भी आपको इस हॉर्न की लाउडनेस सुनाऊंगा। अच्छा, जिसे कहते हैं ना रिदमिक हॉर्न, वैसा आपको मिल रहा होता है। अब देखो, आप सेकंड गियर में आपने एक्सेलरेट करा, good to go. Third gear, इस वक्त मैं थर्ड गियर में हूँ, देखो आप, आप कहीं पर भी आपने ओवरटेक करा, उसी गियर में आपने एक्सेलरेट करा, good to go. Six gear car होने पर मेरे को ये महसूस हुआ है कि कहीं ना कहीं ना आपको गियर का लैग महसूस होता है कि अरे यार ओवरटेक करना है, तो होता है ना आपको गियर चेंज करना पड़ेगा। इन दिस केस ऐसा कुछ भी नहीं है। विजिबिलिटी की अगर मैं बात करूँ, आप इधर से देखो, विजिबिलिटी की बात करूँ तो विजिबिलिटी बहुत अच्छी है, प्रॉपर आपको विजिबिलिटी दिख रही है, मिरर्स में भी अच्छी दिख रही है और उसी के साथ में फ्रंट में भी आपको जो बोनट है वो पूरा का पूरा एरिया आराम से दिख रहा होता है, जिससे कि ना आपका ड्राइव करना और ज़्यादा आसान हो जाता है। अब आप सोचो जो शहर में ही आप इतने कंफर्टेबल हो तो आप हाईवे पे कितने अच्छे होंगे। सो गाइस, अब हम बात करने वाले हैं कि Citroen C3 Aircross जो है वो हर गियर में मैक्सिमम क्या स्पीड पकड़ती है। तो अगर मैं फर्स्ट गियर में इस गाड़ी को लेता हूँ तो मेरी गाड़ी 25 जा रही है। सेकंड अगर हमने डाला तो करीब 53 55 समथिंग जा रही है। मैं थर्ड गियर में डालता हूँ तो मेरी गाड़ी थर्ड गियर में ही 80 की स्पीड टच कर लेती है। अगर मैं फोर्थ डालता हूँ तो माय गॉड, फोर्थ गियर में ही मेरी गाड़ी 107 टच कर रही है। सो यहाँ पर ये जो रोड्स हैं यहाँ पर हमको हाई स्पीडिंग करना अलाउ नहीं है। और फोर्थ गियर में अगर मेरी गाड़ी 107 जा रही है तो आप ये सोचो फिफ्थ और सिक्स्थ तो अभी मेरा पूरा का पूरा हाथ में है। और अब हम क्या करते हैं, हम गाड़ी को टर्न करते हैं और फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि अगर मैं गाड़ी के अंदर ब्रेकिंग करता हूँ तो मेरी ब्रेकिंग क्या है, कमेंट करके आप मुझे बताना कि आपके हिसाब से अगर आप citroen C3 चलाते Aircross तो इसकी टॉप स्पीड आप कितनी पहुंचा सकते थे। सो गाइस, जैसे आप गाड़ी चला रहे हो आपको ब्रेकिंग भी टेस्ट करने की ज़रूरत पड़ सकती है। सो अगर हम पूरे ब्रेक मार देते हैं इस गाड़ी के तो आपकी गाड़ी बहुत जल्दी कंट्रोल में आ रही है, क्योंकि ABS और EBD दोनों ने जो काम करा है वो करा है नेक्स्ट लेवल। अब मैं सेम के सेम चीज़ आपको गाड़ी से बाहर से दिखाता हूँ और फिर आप मुझे कमेंट करके बताना कि जो ब्रेकिंग है वो आपको कैसी लगी। सो गाइस देखो सामने से गाड़ी आ रही है Citroen C3 Aircross और जैसे आप यहाँ देखोगे जब गाड़ी ने ब्रेक लगाए तो आप एक चीज़ नोटिस करोगे, गाड़ी ने बिल्कुल भी स्किड नहीं हुई, वहीं के वहीं पकड़ करके रुक गई, क्योंकि सेफ्टी फीचर में एयरबैग, EBD जैसे सारी जितनी चीज़ें हैं, मतलब एयरबैग भी है और गाड़ी में ABS और EBD जैसे सारे फंक्शन है, जिसकी वजह से गाड़ी बिल्कुल परफॉर्म बेस्ट कर रही है। सो अगर देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें चेक करी हमने। हॉर्न सुना देना एक बार, हॉर्न। सो अच्छा लाउड गाड़ी में आपको हॉर्न मिलता है, बहुत अच्छा पावर मिलता है, उसी के साथ में अच्छी ब्रेकिंग मिलती है। फ्रंट में इसमें डिस्क ब्रेक है, पीछे की तरफ ड्रम ब्रेक है और साथ में वेंटिलेटेड आपको डिस्क, डिस्क मिल रहे होते हैं। सो सारे दिन भर बोलते बोलते हम भी फंबल करने लग गए। अब चलते हैं और अगला टास्क एक्सप्लोर करते हैं। अब देखो एक और आपको सेफ्टी फीचर दिखाता हूँ। भैया आप एक बार गाड़ी चलाओ। अब जैसे अगर मैंने सीट बेल्ट नहीं लगाई तो ये आवाज़ करने लग जाएगी और जैसे ही सीट बेल्ट आप लगाओगे वैसे ही मैं आपको दिखाता हूँ। देखो गाइज बहुत सारी मेहनत, आवाज़ बंद। सो गाइज अब हम बैठते हैं गाड़ी में पीछे की तरफ और दिखाते हैं कि पीछे की तरफ एमर्जीज क्या क्या है। सो, भैया गाड़ी चलाओ, हम थोड़ी देर पीछे बैठकर भी फन कर लेते हैं। सो, देखो गाइज बहुत ही अमेजिंग सनसेट हो रहा है। और सबसे पहली चीज़, जब आप पीछे बैठते हो बहुत सारा आपके पास लेग स्पेस है। हालांकि ये सीट थोड़ी सी आगे है, मगर फिर भी आपने वॉक अराउंड में देखा है कि आपके पास में बहुत सारा लेग रूम मिल जाता है और उसी के साथ में अंडर थाई सपोर्ट भी बहुत अच्छा है। अब क्योंकि ये 5 सीटर वेरिएंट है इसलिए इसके अंदर आपको यहाँ पर मिल जाता है हेडरेस्ट। सो जो हेडरेस्ट है इसके अंदर आप आराम से यहाँ पर कप्स वगैरह रख सकते हो और एक छोटा सा जगह है जिसके अंदर आप सेलफोन वगैरह रख सकते हो। अब फ्रंट दोनों सीट्स में आपको लैप बेल्ट, वो sorry two pointer seat belt मिलते हैं और उसी के साथ में जो सेंटर वाला पेज जो बंदा बैठेगा उसके लिए आपके पास में लैप बेल्ट मिलता है, तो आराम से आप इसको यहाँ पे लैप बेल्ट लगा सकते हो। उसी के साथ में ऊपर की तरफ यहाँ पर हमारे पास में येलो लाइट मिल जाती है। अगर मैं बैठने की बात करूँ तो गाइस बहुत ही ज़्यादा आराम से मैं कंफर्टेबल हूँ। मेरे पास हेडरूम भी अच्छा है और जिसे कहते हैं ना प्रॉपर फील। अब देखो गाइस होता क्या है कि जो मेरा 7 सीटर वाला वेरिएंट है उस 7 सीटर वाले वेरिएंट के अंदर ना यहाँ पर हमारे पास में ब्लोअर आ जाता है। तो ब्लोअर होने की वजह से ये थोड़ा सा ना आपको ऐसे लंबा सा महसूस होगा, मगर क्योंकि ये 5 सीटर वाला है इसमें यहाँ पर ब्लोअर नहीं आता है, इसलिए आप देखो गाइस कि अंदर की तरफ ना आपको थोड़ा सा ज़्यादा एयरी फील होगा और लिटरली देखा जाए तो बहुत ही वाओ, लिटरली वाओ। सो सबसे पहली चीज़, बैठने में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। और देखो, अगर मैं बात करूं इस गाड़ी के एक्सपीरियंस की तो मुझे तो पसंद आया, बाकी आप लोग जाओ और ख़ुद एक्सपीरियंस करोगे तब जाके आपको पता चलेगा और फिर ही आप मुझे बता सकते हो कि how you feel about this whole car. अब देखो, हम बैठ तो गए इस गाड़ी में पीछे की तरफ आराम से कंफर्टेबल। अब हम क्या करते हैं, एज ए SUV हमको इसको ऑफ द रोड तो ले जाना पड़ेगा। सो ऑफ द रोड जब तक हम नहीं लेकर जाएंगे तब तक हम इसके ऑफ रोड के एक्सपीरियंस को आपको कैसे बता पाएंगे। तो अब हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले एक ट्रेल ढूंढते हैं जहाँ पे इस गाड़ी को चलाएं और उसके बाद आपको बताएं कि ऑफ रोड एक्सपीरियंस कैसा है। सो गाइस, हम हो और ऑफ रोडिंग ना, ऐसा हो ही नहीं सकता। So brand new C3 Aircross को अब हम ऑफ द रोड लेकर जा रहे हैं। सो सबसे पहले देखो आपकी यहाँ से हल्का सा नीचे उतरते वक्त आपको डिफरेंस महसूस हो जाएगा। और आप ये समझो कि अगर आप किसी भी इंडियन रोड पे चलते हो तो ऐसे रास्ते तो आपको मिलते मिलते हैं। भैया सामने आना। सो देखते हैं क्या ये टास्क को पूरा कर पाएगा। सो 200 mm का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो इतना है कि नीचे अभी भी बहुत सारा आपको गैप मिल रहा होता है। ये रही यहाँ की चीज़ें। अब थोड़ा सा जंगल सफारी करते हैं और इस गाड़ी को और एक्सप्लोर करते हैं। सो दोस्तों, सस्पेंशन की जो ट्यूनिंग है वो इस वाले रास्ते पर भी बिल्कुल अमेजिंग है। और आप देख सकते हो कि गाड़ी का जो सस्पेंशन है ना वो बहुत ही सही तरीके से परफॉर्म कर रहा है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम मुझे तो नहीं लगी। बाकी जब आप चलाओगे तो आप मुझे बताना कि how you feel about the whole suspension. अगर मैं यहाँ से देखूँ अंदर बैठकर तो आप ये देखो कि हमने बिल्कुल जंगल वाला ट्रेल चुना और यहाँ पर इस गाड़ी ने जो परफॉर्म कर रही है वो कोई भी एक ऑफ रोडिंग गाड़ी जहाँ पर जा रही होती है ना, वहाँ पर हम इस गाड़ी को लेकर जा रहे हैं। एंड, uh, बिल्कुल ऐसी चल रही है जैसे मक्खन आराम से। सो सस्पेंशन की जो सिट्रॉइन ने ट्यूनिंग करी वो भारतीय रोड के अनुसार बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। और भैया आप मुझे बताओ कैसा लग रहा है आपको?
गुड गुड,
अच्छी अच्छी, बिल्कुल गुड परफॉर्मेंस, नाइस।
गुड परफॉर्मेंस।
बहुत ही ये जो जंगल वाला रास्ता था ना, ये हमने बिल्कुल ऐसे ढूंढ के निकाला हुआ था कि आज के दिन हम इस सिट्रॉइन को यहाँ लेकर आ सके। सो गाइस, सारे के सारे जो इन्फ्लुएंसर्स थे, बाकी बड़े इन्फ्लुएंसर्स, उसको ये गाड़ी मिली थी टेस्ट करने के लिए एक ऐसे ट्रैक पे जो कि मैनमेड था। हमने सोचा क्यों ना उसको नेचुरल ट्रैक पे टेस्ट करें और इस गाड़ी की जो प्रूफ है कि ये कितनी कैपेबल है इसको थोड़ा और इन्फ्लुएंस कर दें। आ जाओ। सो ये जो एक जगह है यहाँ पे मैं हरदम एक फोर बाई फोर गाड़ी लेकर आया हूँ। आज हम इसको टेस्ट करेंगे कि मनूवरेबिलिटी इस गाड़ी की कैसी है। ले आओ स्ट्रेट, हल्का सा इधर रोको, हल्का सा सामने, हल्का सा सामने हाँ लेकर आ जाओ। अब देखो गाइज एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहली चीज़ 200 हंड्रेड mm ग्राउंड क्लियरेंस का एक्चुअली मतलब आप ये देखो कि ये गाड़ी इस पॉइंट के ऊपर यहाँ से जो टच हुई, इसमें जैसे आप इधर की तरफ देख रहे हो वैसे ही ये वाला टायर लिफ्टेड है, मगर लिफ्ट होने के बाद में भी आपकी गाड़ी कितनी स्टेबल है कि बिल्कुल नीचे की तरफ आपके पास इतना गैप है कि इस गाड़ी को आप आराम से किसी भी कोने में इधर से उधर ले जा सकते हो, जो कि एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कि ये गाड़ी ऑफ रोड कितनी कैपेबल है। फ्रंट के अंदर भी जब आप देखोगे ना तो आपका अपार्चर डिपार्चर एंगल में फ़र्क महसूस हो जाएगा कि गाड़ी इस तरह बनाई गई है कि अपार्चर एंगल पर कहीं टच ना हो, बिल्कुल सीधा, परफेक्ट। अब देखो गाइज आराम से आपकी गाड़ी उधर से पूरी लिफ्टेड है, मगर कुछ नहीं हुआ, आराम से यहाँ टैप हुई। नीचे की तरफ अभी भी आपके पास बहुत सारा गैप है और आपकी गाड़ी ने ये हर्डल पूरा कर लिया। अब ये वाले हर्डल मैं हरदम फोर बाई फोर से करता हूँ, मगर आज हम इसको लेकर आए फोर बाई टू को टेस्ट करने के लिए and it performs very well. कैसी लगी ये परफॉर्मेंस ये तो आप कमेंट करके बताओगे तो ही हमको पता चलेगा। और अगर ये ऐसे टास्क अच्छे लगे तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यही तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट टास्क है। जैसे आपके लिए टास्क है वैसे हमारे लिए वो वाला टास्क है। चलिए अब हम लेकर चलते हैं इसको रोड पर, और उससे पहले हो सकता है हम कुछ और एक्शन भी आपको दिखाएं। सो गाइस दोपहर से शाम हो गई Citroen C3 Aircross चलाते हुए, और दो चीज़ें और आपको बताते हैं। पहला, एसी की कूलिंग डिसेंट है, गुड कूलिंग है, आ, बुरी कूलिंग नहीं है, अच्छी कूलिंग है राजस्थान के हिसाब से। बाकी तो देखो लॉन्ग टर्म जो अगर हम इस गाड़ी को लंबे रास्ते चलाएंगे तभी कुछ चीज़ें और हमको क्लियर होगी, but till now AC is good. Same time पर जो आप स्क्रीन देखते हो इसमें आपके पास में गियर शिफ्टर एडवाइज़र आता है। सो अभी जैसे थर्ड गियर में हूँ, अब मैं अगर यहाँ जैसे मैंने ओवर एक्सेलरेट करा या जैसे करा तो मैंने यहाँ एक एरो आने लग गई जो कि आपको सिंबलाइज कर रही है कि आपको गियर एक ऊपर करना चाहिए नीचे करना चाहिए, जिसकी वजह से आपका माइलेज जो है वो और ज़्यादा सुधरता है। अब हम जा रहे हैं सीधे के सीधे जो सिट्रॉइन है वहाँ के शोरूम, और वहाँ जाने के बाद में इस गाड़ी की जो लाइट्स की रोशनी है वो भी आपको दिखाएंगे। एक और बहुत अच्छी चीज़ दिखाएंगे, जैसे हम रेड लाइट पर रुके, हमने इंतज़ार करा और यहाँ से कर दिया हमने इसको न्यूट्रल। जैसे हमने करा वैसे यहाँ ए का साइन आ गया एरो, और हमारा इंजन जो है ऑफ हो गया। जैसे हमने क्लच दबाया, मैं देखो यहाँ से दिखाऊं, वैसे ही मेरी गाड़ी वापस स्टार्ट हो गई और रेडी टू गो। तो ये जो ऑटोमेटिक स्टार्ट एंड स्टॉप वाला जो फंक्शन है, मतलब गाड़ी रुकेगी तो बंद हो जाएगी और चालू हो जाएगी, ये फंक्शन हर कार में इसलिए आने लग गए क्योंकि ये गवर्नमेंट का नॉर्म बन चुका है कि आपको थोड़ा सा एनवायरनमेंट फ्रेंडली गाड़ी को करना है तो पॉल्यूशन कम क्रिएट करना है, जिसके लिए ये वाला जो सिस्टम है स्टार्ट एंड स्टॉप वाला वो बहुत इफेक्टिव है। अगर आप नहीं चाहते हो उस टाइम के लिए तो ऐसे बटन दबाओगे and start and stop off.
सो गाइस, आ चुके हैं हम फिर से प्रताप सिट्रॉइन और सबसे पहले गाड़ी को पार्क करते हैं और साथ में आपको गाड़ी की लाइट्स दिखाते हैं। सो अनलॉक, सारी लाइट्स ऑन है, फॉग लैम्प भी ऑन है, हैजर्ड लाइट ऑन कर लेते हैं और अब करते हैं बाहर की तरफ प्रस्थान। सो हैंड ब्रेक हमने खींच दिया। अब गाइस हम आपको दिखाते हैं गाड़ी की लाइट्स। बेइंतहा खूबसूरत Citroen C3 Aircross। फ्रंट वाली जो लाइट्स है इसका आप थ्रो देख सकते हो कैसा है। यही हमने सोचा था कि हम ड्राइव करके जब वापस आएंगे तो आपको अच्छी तरीके से लाइट्स की रोशनी दिखाएंगे। कमेंट करके आप मुझे बताना ये रोशनी आपको कैसी लगी। टेल लैंप जो है उसकी भी रोशनी दिखाते हैं। सो, आप करते हैं इस वीडियो को एंड, और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो क्या करना है, रुको रोशनी करने दो, एक मिनट रुको, यस। सो, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में बताएं कि अगला वीडियो हम कौन सा बनाएं। I hope c3 Aircross का हमने पूरी तरह ऐसा व्लॉग बनाया जिसमें हमने मैक्सिमम चीज़ें कवर करी। अगर फिर भी कुछ रह जाए तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा प्लीज़, हम उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे। सेम टाइम पर चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और हमें बताएं कि अगला व्लॉग हम कौन सा बनाएं। तब तक stay happy, stay healthy, like कर दो प्लीज़। Bye bye.